श्री शिवाय नमस्तु नमस्तु हमारे यहां इसको शुक लेक्ष एका रशी भी कहते हैं और कहते हैं ये सती माता ने यही एका रशी के दिन से जो ब्रत साधना करना प्रारम करी थी वो सुख देने वाली थी निवेदा ने आपसे बी कोई कार्यतक रहा है तकलीफ आ रही है दुख है लच्मी नहीं आ रही परेशान हो एकसो आठ बेलपत्र की जो बेलपत्र होते हैं उसकी इसको छेत तो करते नहीं है सोई से बेलपत्र की टंडी को बानते जाओ बानते जाओ एकसवाट बेल पत्र की माला बनाना और माला बनाकर भगवान संकर के गले में संकर के शिवलिंग को जो चना देता है उसकी मनों कामना भगवान संकर पूरी कर देती है अच्छाएका रश्री 108 बेलपत्र की माला बना कर शंकर भगवान को समर्पित करी जाती है माता लच्छमी ने भगवान विश्व को पने के लिए तुल्सी की माला बना कर समर्पित करी थी जैसे सतीन शिव को पाने के कामना को पूर्ट करने के शास्तर कहता है घर के गुजरगों को, घर के बड़ों को जेट, जेटानी हों, सास्थ, हसुर हों घर में जो तुमारी उम्हर से बड़ा हो उसको आज पीला खूल, या पीली चने की डाल या पीला बस्तर, कुछ भी पीली सामागरी आज घर के बड़ों को देना चाहिए क्यों देना चाहिए तो शुमाहापुराण की कता जाती है कि जो शुकलपक्षी की एकादशी के दिन पीली वस्तू का दान दे देता है घर के, किसी ब्राह्मन को देने नहीं जाना है किसी मंदर में देने नहीं जाना है अपके ही धर में आपके ही धार के बड़ों को कोई सीवी पीली चीज का जान कर सकते पूल ऑख Mon Bay पाइब हो कोई अनाज हो वस्त्र हो पीली वस्तु का दान देड़ा क्या होगा उससे शू महापुरान की कथा करती है उससे जिन्दकी में कभी बड़ी विमारी परविश्च नहीं करता है बटवरक्ष के पूझान करने वाला बटवरक्ष के नीचे शिर्की अराधना करने व नीचे मात्र ताजा मिष्ठान धूद का बना कर उस सामागडी को बख़ा नावले के ब्रचके नीचे पूजन करने से लच्छमी और संपता की ब्रद्धी होती है जैसे शमी का पोधा शमी का ब्रच शमी के ब्रचके नीचे मात्र दूद और जल मिला हुआ जल शमी के ब्रच के नीचे मातर ओघड़ दानी अब दूतेश्वर महादेव के नाम से केवल हपते में एक बार भी अगर दूद और जल का मिश्रन शमी के पोधे के नीचे कर दिया जाता है तो कहते हैं शरीर में बड़ी से बड़ी अगर बिमारी है कहीं का इंसर जैसा रोग है या किड्नी लीवर जैसा रोग है कोई भी तकलिफ कोई गाठ अगर शरीर में हो गई है तो शमी के ब्रच के नीचे दूद का जल थोड़ा सा हपते में एक बार अब दूतेश्वर महाद सुख का नुख हो बस एक बात का स्मरण रहे आप आवले के ब्रच के नीचे अगर कोई भोग लगाया गया है पासकते हैं पीपल के ब्रच के नीचे कोई भोग लगाया है पासकते हैं बट ब्रच के नीचे कोई भोग लगाया गया है पासकते हैं जिस ब्रच के नीचे भो लग लगया गया है वो नहीं पाया जाता है शमी द्रक्ष का जो परसाद है वह आपको वहीं छोड़ना पड़ता है खाली न जाता कोई खाली न जाता कोई दर से तुम्हारे में भी खड़ी हूँ न भी बाहरे पसाद में भी खड़ा हूँ न भी बाहरे पसाद है अपने श्री श्रिवाए नमस्तों ध्यान के लिए का दशी इसकंद पुरान यहां तक करती है कि इस कथा के चरीतर को जो श्रवन कर लेता है उसको 26 एका दशी करने भी नहीं पड़ती इस एका दशी की केवल ये कथा सुनकर ही व बहुत द्यान से सुनना इसको कता है तो बड़े भाव से सुन लो इसको का है बड़े प्रेम से इसलिए सारी एका दशीयों में निर्जला एका दशी की महत्वता सास्तर प्रमान करता है निर्जला एका दशी का उध्यापन जो करा जाता है उसका उध्यापन और प्रदोश उसका जो त्यापन करा जाता है इन दोनों का क्रम लगवग लगवग एक जए सई तो निर्जला पहुंचे और निर्जला ने जाकर भगवान नरायन से निवेदन करा भगवान विश्णु ने पूचा क्या वात है निर्जला आज तुम खेलती होई यहां पर आकर खड़ी हो यहां आने का बेकुंट पहुचने का वो ध्यांदिना मारज शास्त कता है सोमबार मंगलवार बुदवार गुरुवार सुकरवार सनीवार ये देवता वो देवता सब के बृत कर लो सारे व्रत कर लो पर ये व्रति आपको परमातमा के द्धाम तक लेकर नहीं जा सकते कि एनका जो पुन्न है वो मर्द्धि लोक में आप थोड़ा सा भी गरत करते हैं तो पुन्न समाटों हो जाता पर हिंदू धर्म के तीन वरते से बता दिये जिन वरतों का पुंड समाप्त नहीं हुआ हिंदू धर्म के तीन वरते से हो गए जिनका पुंड समाप्त नहीं हुआ जिनका पुंड प्रबलता में बढ़ता गया पहले नमबर पर एका दशी दूसरे नमबर पर प्रदोश और तीसरे नमबर पर शिवरात्री एकाद शीवी 26 है तो प्रदोश भी जम क्यों बोलते जाओ 26 है शिवरात्री केवल बारा और अगर अधिक मास की पढ़ जावे तो यह तो यहां सास्तर कह रहा है कि तीन व्रत आमारे यहां जिनका पुन्य समात्र नहीं हुआ जिनका पुन्य प्रवल हुआ बड़ा इसलिए आज में माता एकादर्शी का प्रद करती है और एकादर्शी का पृद करकर आगर कोई जीव आत्मा को देते हैं कोई मर भी गया तो इसको एकादर्शी का धान देते हैं मारत निर्जला करीज़ पूचा क्यों आई हूए तहिक निर्जला आई तब लच्मी मैयां उठकर निर्जला के लिए निर्जिला बहुत सरल थी निर्जिला कहते हैं कामा एकदशी सकसे लंबी है कौन सी एकदशी कामा फिर मोक्षदा उससे नीची है मारत और निर्जिला जो है बिल्कुल छोटिया सरूप है निर्जिला का मतलब देखा जाए तो किवल दो चोटी करी होई है मस्तक पर बोर प Twin चेजिला के संदर गले में तुल्सी की मालाई पेनी है इस फ्मकश द्यान में ऑगा इसा बढ़ा थूल होता था हम उट्यां पड़ी होती थी हात में ऐसा लगा हरता तो निर्जिला हाथ फूल में तुल्सी के धारन रहन को बड़ा सुंतर सुरूप है माता निर्जला का मारत छोटी है तो माता लचनिन के पास ने गई और निर्जला से जाकर पूछा निर्जला तिक आने का कारण क्या है तू बता नारेन आपसे पूछ रहें कि क्यों आई हो किसली आई हो क्या है कमारे आने का कारण निर्जला ने कहा मेरी विंती केवल इतनी सी है मा कि मैं इचाती हूँ कि मैं जीव के प्राण छूतने के बाद उसके प्राणों को जिस समय में लेकर जीव अत्मा के प्राणों को परमात्मा तक भेजूं बेकूंत तक भेजूं गवलोग धाम तक पहजू उस बीच में मुझे ले जाते समय कई नरक भी बीच में पढ़ेंगे कई स्थान ऐसे बेतर नहीं आदी कादी की स्थान बीच में आएंगे तो वो स्थान में मुझे रोका ना जाए मैं सीधे भगवान के धाम पहुच जाएं बने करथा द गार्शी के वड़ सबकार है महां कि अटरी जेतना इन माता हैं एकाद्षी से बाते इस ध्यान साहीं जिंदगी में मिलरा मिली कर यह कि इस कठा कर द तर न भांम से तर जाते हैं इस कठा के चरीतर को जो कुछ रवन कर लेता है उसको 26 एकादशी करने भी नहीं पड़ती इस एकादशी की केवल ये कथा सुनकर ही उतर जाता बहुत ध्यान से सुनना इसको गथा को सबसे पहला नियम एकादशी व्रत का सबसे पहला नियम है कि आप जिस दिन ब्रत करो उसके एक दिन पहले भक्ति का संचार इस धरदय में कर लीजिए जिस दिन आप ब्रत करो जैसे एकादशी का ब्रत कर रहे हो तो दश्मी के दिन शाम का समय जब आवे रात्री जब होने लगे शाम का समय आवे और रात्री का आप जब भोजन गरन करो तो उस भोजन में कोई ऐसा पदार्त गरन मत करिए जिस पदार्त के करण आपकी एकादशी बिगड़ जा कोई बेकार बोजन में करना करना करिये दसने और एकादशी का दूसरा नियम बहुत ध्यान से सुनियेगा जिस दिन आपकी एकादशी का ब्रत हो उस दिन प्रयास करिएगा कि अपने हाथ से किसी भी ब्रक्च की कोई पती तूटे ना कि अपने हाथ से किसी भी ब्रक्च की पहुदे की किसी भी ब्रक्च की पत्ति अपने हाथ से ना तूटे बहुत ध्यान दीजेगा मरत एकादशी का ये दूसरा नियम है कि अपने हाथ से किसी पहुदे की किसी ब्रक्च की किसी डाली की कोई पत्ति ना तूटे इसका प्रय कितना सुंदर ब्याख्ङान कहा है, कितना सुंदर बर्ञन है हमारग कि मात्र एका दर्शी का ब्रत कर लेने पर ंब जो पूर्ब में किया गया हमारा काप कर्म है कर लेने पर, यह सारे थोष समात्त पर जाए जाएं पर जोष्चे सामात्ती है अब विचार करिए दूड़ा सब्सक्राइब ना पने मन में एक बात को उतार कर रखिएगा कि आप अपने पाप को एपने पाप कर्म को जिस दिन करने वाले हो समाप्त करने वाले हो अपने पाप को आप direct एक दिन समापती पर लेकर जा रहे हो तो उसके एक दिन पहले आपको प्रसंता होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए कि कल मेरा पाप कटने वाला है कल मेरा पाप समापत होने वाला है जो में पाप कर्म करा है वो समापत हो जाएगा तो एक दिन पहले आपके चेरे पर प्रसंता हो कि अ कि वो अ कि पर वो सबत आपके आना चाहिए कि कल्म मेरा एका दरहे है आज जशी आ है कल डाशी को रते तो कल्में छिवाटरी गड्राइब तो मेरा ना जाने कितना иг生 पाप कितना चाहिए कितना ना पित अप स्वा कि यह यह अधो जाएंग इसम्हें मुझे प्रस्वनता ता ह मुझे आनन्द कम कुछ कर आप तो क्या कहा गया ह paragraph की यहास कृप ढियेगा की एका पर घ्य के दिन निर्जिन कोई ब्रक्च कर जाली की निक वी कोपल कि कोई पती ना तूड या सकत THAA आगर तोड़ेते हैं ख़्रच की पती को या कियाँ में लगी हुई कोई डाली की पती को शाम थोड़ेते हैं ओम नम्म शिवाई हर हर महादेब दोस्तों जैसा कि आप सो भी जानते हैं 81 का बरत 25 सितंबर को है और सभी 81 के बरत में क्या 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 करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए सारे उपाए पड़ित परदीप मिश्रा जी ने हम लोगों के साथ बताए है एक 80 का बरत कितना लाब परदीप में का ये बरत करता है और वो भी सची आजासा सची मन से तो उसको कितने बैकुन धाम कितनी सारी चीज़े कितने फल मिलते हैं वो गोर किसी बरत से नहीं मिल जाते हैं 80 का बरत इतना ज्यादा लाब दायक है ना कि अगर आप एक भी बरत नहीं करते हैं सिर्सेफ एकादसी का बरत करते हैं तो उसे आपको बहुत फल मिलता है एकादसी के बरत के साथ डस्मी वाले थिन भी हमारे बहुत सारे नियम होते है तो इसलिए पंडीज जी ने बहुत सारी चीज़े इसमें बताइब है किtuerkरना चाहिए कैसे करना चाहिए तता iblृदौ क्या फल मिलता है तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिलकुल मत बुलिए और कमेंट में ओम नमर्शिभाई लिखते हुए जाहिएगा जैज नारायन लिखते हुए जाहिएगा राधु पिश्णा